हेलो फ्रेंड्स आपके लिए लेकर आए हूँ गेंदे के फूल के पुछ उपचार गेंदे का फूल जिसे प्राचींकाल से सौनरे निखारने के लिए बहुत ही प्रयोग किया जाता है क्या आप जानते हैं कि उसका उपयोग हम कई स्वास्ते वर्दक उपचारों के लेवी कर सकते हैं आप चाहें तो गेंदे के फूल का उपयोग करके अपने आप को स्वस्त बना सकते हैं तो आईए बिना किसी देर किया जानते हैं गेंदे के फूल के बारे में विस्तार से टिप नमबर वन यदि आपके कानों में दर्द है और वो बरदाश के बिलकुल बाहर हो रहा है तो आप गेंदे के फूल की पत्यों को निचोड लीजिए और उसमें से रस निकाल लीजिए थोड़ी थोड़ी बूंदों को अपने कानों में डाले ऐसा करने से वो रस आपके कानों के दर्ट को खीच लेगा और आपको धीरे धीरे आराम मिलना शुरू हो जाएगा टिप नमबर टू कई बार कई लोगों के सर में भी फोड़े फुंसेया हो जाते हैं जिसकी वज़द से हेस्टाइल वनाने में, कंगी करने में उने बहुती प्रॉब्ลम होती है उन फोडे फूंसियों से निजार पानी के लिए आप मैदे के अंदर गेंदे के फूल और पत्यों के रस को मिला कर हफते में दो बार इसका लेव अपने सर पर कीजिए और उसके बार धोलीजिए ऐसा करने से आपके सर को ठंड़क भी मिलेगी और आराम भी मिलेगा टिप नमबर त्री दमे और खासी में काफी आराम दिलाता है गेंदे का फूल अगर आपको दमे की बिमारी है या फिर आपको बहुत खासी आ रही है तो आप सूखे हुए गेंदे के फूलों को पौडर कीजिए और मिश्री मिला कर इसका सेवन कीजिए ऐसा करने से आपको का बायम बनाना चाहते हैं तो आप गेंदे के फूल का इस्तिमार कर सकते हैं गेंदे के फूल को पीस कर उसका लेव अपने पैरों के तलवों में लगाईए और उसके बाद इस लेव को थोड़ी देर रखने के बाद दो दीजे ऐसा करने से पैरों के तलवे चिकने हो जाते ह नमबर पाइफ शरीर में किसी भी प्रकार की सूजन हो से दूर करने के लिए आप गेंदे के पत्यों का इस्तिमार कर सकते हैं गेंदे की पत्यों को एक साथ मिला कर अच्छे तरीके से पीस कर इसका एक लेप बना लीजे और शरीर के जिस भी हिस्से पर आपको सूजन दिखाए दे रही है उस हिस्से पर इस लेप को लगाईए आपको फायदा महसूस होगा साथी साथ सूजन भी कम हो जाएगी So friends, ये थे गेंदे के फूल के कुछ और शिदिय उपाए इनको आजमाईए और अपने व्यूस को हमारे साथ शेर करिए मेरी ब्यूटी और हेल्से रिलेटीड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे